वेलो गाईज, Welcome to my channel, मैं हूरिचा, मैं आज आपके साथ एक काजन लगाने का यूज शेयर करूंगी, काजन लगाऊंगी आपको different different तरह के, तो मैं आपको के साथ वही लगाऊंगी, और आप भी देखिये गए कि मैं किस किस तरह के लगा रही हूं, और मैं create करूंगी, यह बहुत अच्छा कजलि है और जो कजल होते हैं तो इसको ही देखते हैं इसको मैंने बहुत ज्यादा कजल लगाया है और यह बहुत अच्छा है 90 रोपीज का है ये और वैसे दूसरे जो Lekmen का जलाता है अर उसका Mavellin का जलाता है उससे ये ज्यादा बेस्ट है प्राइज भी कम है और लगाने में भी अच्छा है तो मैं इसी से काजल लगाऊंगी और इसकी ठीक है बहुत है मैं बहुत लगा भी चुकी हूँ इसको तो चलिए देखते हैं किसको लगाना कैसे है फस्ट लुक क्रियेट कर रही हूँ है इस तरह से लगा लीजिए आप वाटर लाइन पर ही लगाना है आपको नीचे नहीं आना चाहिए नहीं देखिए यह वाली आंक में और यह वाली आंक में डिफरेंस देखिए आप सेकंड लुक है सिकाजल को हम लोग मोटा कर लेंगे नीचे से यह देखिए यह देखिए और यह वाली आईस देखिए यह इसमेच प्रूफ है तो अच्छा यह काजल यह फैलता नहीं है जल्दी तो यह मुझे बहुत पसंद आया तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर लेती हूं आप लोगों के साथ फ्रेंट्स अब इसको थ्री में लगाऊंगी थ्री इसको उपर से ले जाऊंगी आपके साथ टी यह थ्री लुप प्रेड हो गया यह देखिए मैं अब फोर लगाऊंगी मैं इसी गाजल को तरह से कर लेंगे थोड़ा सा मोटा अब इसको हटा सकते हैं अगर ज्यादा मोटा हो जाए तो आप फटा लीजिए कि यह देखिए देखिए फैंट्स यह छोटी सी विंग बनानी है आपको यह फोर तरह की काजल हो गया है अब शिक्स बनाएंगे हम लोग तो इसको ही थोड़ा मोटा कर लेंगे इधर से और विंग को थोड़ा लंबा कर लेंगे नहीं कि यह थेखिए कि अ पर शेपयर पीद्स हमॉर 있지 हम पर पत्लय से कि द्सक्राद रख शाहरा होë यह थेखिए रखना चाहते हैं तो मोटा भी रख सकते हैं यह आपके उपर है आपको किस तरह का काजल अप्लाई करना है कि यह सिक्स बना रहे हूं है कि हाफ आइज में ही काजल लगाना है आपको वटर लाइन में और उपर अच्छे से लगा लेना है कि यह दो कि यह दो कि नीमें सेवेन अप्लाई कर रहे हूं तो थोड़ा अब इसको यह लोग अब इसको यह लोग अब अब आ बड़ा कर देंगे यह एट काजल लगा रहे हूं है एट नमबर अब आपको अच्छे से मोटा कर लेना है इस तरह से अब आपको आपको अच्छे से मोटा कर लेना है अब कि आप इससे को इस तरह उपर वाले से लेट से जोड़ेंगे तो बादम से पाज़ा है अब देखिए फैंट्स यह किस तरह काजल लग रहा है यह किस तरह का लगा रहा है अब को कौन सा अच्छा लग रहा है आप खुद भी देख से अब जिस तरह का चाहे आप उस तरह का अपलाई कर सकते हैं आपनी आइस पर जाइब जो तरह कीड़ से लाउने काज़ लगाओंगी यह तो थोड़ा में आप अब जोटोंगे हैं आप आप काज़ लगाओंगे कि लंबा कर टूंगी कि अच्छे से मोटा करूंगी जो उपर वाला गाजा ले उसको भी अच्छे से इधर से मोटा करूंगी लास्ट से तो दीखे फैंट्स यह नाइन हो गये हैं नाइन तरह के हो गये हैं एट तरह के हो गये हैं अब मैं नाइन बनाने जा रही हूं इसको भी थोड़ा मोटा कर लूंगी मैं इधर से पनाने डेभी मैं बनाने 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 जाएन प्रावपगी मैंilateralम कर भी थोड़ारा जाएन प्रावपटा इसको मैंने जोड़ा नहीं इसको मैंने जोड़ दिया तो यह कैसा लग रहा है यह ओवल में लग रहा है यह गोल लग रहा है इस तरह से यह नाइन काजल हो गए है अब मैं टैन बनाऊंगी है कि टैन काजल लगा रही हूं मैं इसको मैं ऐसा ही लगा रहने दूंगी बस यहां से मुझे इस तरह से कर देना है तूंगी प्या है ये फिश काजल है अब ये वाला काजल जरूर कहीं किसी पाइटी में लगाके जाएंगे सब आपको जरूर देखेंगे पक्का है ये ये मैं गारंटी के साथ बोल रही है आपको जब टेडिशनल कपड़े पहन के जाते हैं गई अब यहां से इसको अच्छे से जोड लीजिएगा हिसे काजल आजाएगा आपका इस तरह से अ इसको भी में जोड़ा ही हुआ है इसको थोड़ा सा ये आप क्यों पर फ्रेंड्स कितना लंबा इसको रखना है कितना छोटा करना है ये सब आप अपने तरह से कर सकते हैं तो देखिये फैंड्स कैसा लगाये ये लुक ये लुक आपको कैसा लग रहा है फैंड्स ये देखिये प्रेंड्स आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है अगर ये मेरे कलर्स अच्छे लगी हैं अगर ये आपको अच्छा लगा है अप्लाई करना तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिए लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि मैं आगे आपके लिए और अच्छी वीडियो लाओ और इसमें से कमेंट करके बताएगा आप कौन सा लुक अच्छा लगा मैंने 10 क्रेट किये हैं आप याँ वी करने ही बाइज़ उन्ही बाइज तर अठने ही भाइज